Hello friends and students, मैं हूं Sourabh Rathore और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Sourabh Rathore. Channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा chapter number 8, Cell-Structure And Function, lecture part 1। So सबसे पहला question, what is a cell? The cell is the basic unit of life, है ना? The basic unit of life, और you can say the fundamental unit of life. ठीक है, तो बेसिक टर्म भी यूज कर सकते हैं, फंडामेंटल टर्म भी यूज कर सकते हैं। अभी इसका मतलब क्या है कि सेल हमारे लाइफ की सबसे बेसिक यूनिट है और you can say सबसे फंडामेंटल यूनिट है। फॉर एग्जाम्पल, किसी वॉल को बनाने के लिए सबसे छोटी यूनिट, सबसे छोटे में छोटी यूनिट कौन सी है? ब्रिक। सो एक ब्रिक के ऊपर दूसरी ब्रिक हम रखते जाते हैं और वॉल फॉर्म होती जाती है। ठीक है, so you can see here these bricks are the basic part और the smallest part of this wall, है ना। इस दीवार की सबसे छोटी या बेसिक यूनिट क्या है? ये ब्रिक है। सिमिलरली हमारे बॉडी की या किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के बॉडी की सबसे स्मॉलेस्ट और बेसिक यूनिट क्या होती है? सेल। सेल से छोटा कुछ नहीं है। ठीक है, सेल्स आपस में कंबाइन होते हैं, group of cells combines to form tissues. ठीक है, सेल्स कंबाइन होते हैं और जो एक स्ट्रक्चर बनाते हैं ग्रुप ऑफ सेल, उसे हम बोलते हैं टिश्यू। टिश्यूज कंबाइन होते हैं और बनाते हैं ऑर्गन्स। ठीक है, अलग-अलग ऑर्गन आपस में मिलके एक ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं and ultimately the body. It can be a human body और अ एनिमल बॉडी, है ना। तो सबसे छोटे में छोटा क्या हुआ? सेल्स। सेल्स कंबाइन होते हैं, टिश्यूज बनते हैं, टिश्यूज कंबाइन होके ऑर्गन, ऑर्गन कंबाइन होके ऑर्गन सिस्टम और अल्टीमेटली हमारी बॉडी बनती है। तो किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का, any living organism क्या क्या हो सकते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म में? Humans, plants, animals and micro organisms. Okay, so इन सारी कैटेगरी में, है ना, लिविंग ऑर्गेनिजम्स में ये सारी कैटेगरीज आ गई। ह्यूमंस हो सकते हैं, प्लांट्स, एनिमल्स, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कोई भी हो, ठीक है, इन सबकी बॉडी की सबसे बेसिक या फंडामेंटल, और you can say the smallest unit is cells. Okay, अब सेल की डिस्कवरी की बात करते हैं कि सेल डिस्कवर कैसे हुआ। सबसे पहले सेल को किसने देखा? Because most of the cells are microscopic, है ना। माइक्रोस्कोपिक का मतलब we required a microscope to see a cell. Discovery of cell, ठीक है, तो किसने डिस्कवर करा? Robert Hooke. In the year 1665 Robert Hooke ने एक सेल्फ डिजाइंड माइक्रोस्कोप बनाया, है ना। तो ये तो देखो कितने साल पुरानी बात है, वे बैक 1665, है ना। तो इतने साल पहले माइक्रोस्कोप्स <laughs> ऐसा मार्केट में नहीं मिलते थे, ठीक है। उसे भी पहली बार बनाना पड़ा और उन्होंने खुद ने ही बनाया, रॉबर्ट हुक ने ही एक सेल्फ डिजाइंड माइक्रोस्कोप बनाया। और उस माइक्रोस्कोप में किसकी स्टडी करी? एक ट्री के ट्रंक से, है ना, जो ऊपर तना होता है, तने के ऊपर जो बार्क होती है ना, the bark of the tree, है ना, उस बार्क को निकाला और उसमें से एक बहुत छोटा सा पीस निकाला, क्यूब, है ना, जिसे हम बोलते हैं cork, which is nothing but a bark of tree, ठीक है। पेड़ की छाल में से ऊपर से एक छोटा सा पीस निकाला जिसे बोलते हैं कॉर्क, और उसको सेल्फ डिजाइन जो उनका माइक्रोस्कोप उन्होंने बनाया था उसमें उन्होंने उसको पहली बार देखा। अभी ये प्लांट सेल्स की स्टडी की उन्होंने सबसे पहली बार। प्लांट सेल में मोस्टली जो सेल्स होते हैं वो डेड सेल्स होते हैं, तो ये जो कॉर्क में उनको सेल दिखाई दिए ना, वो भी डेड सेल्स थे। तो उनको किस तरह का स्ट्रक्चर दिखाई दिया जब उन्होंने माइक्रोस्कोप में इस कॉर्क की स्टडी करी, तो उनको कुछ ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई दिया।
You can see it looks like a honeycomb. Honeycomb किसे बोलते हैं? मधुमक्खी का छत्ता। तो आप ये देखो मधुमक्खी के छत्ते जैसा ही दिखाई दे रहा है, और इनके सेंटर में ऐसा छोटे-छोटे डॉट्स जैसे उनको माइक्रोस्कोप में दिखाई दिए। तो ये जो कंपार्टमेंट्स दिखाई दिए ना उन्होंने, ये एक कंपार्टमेंट बन रहा है, ये दूसरा कंपार्टमेंट बन रहा है, इनको सबसे पहली बार रॉबर्ट हुक ने नाम दिया सेल। सेल वर्ड का मीनिंग होता है स्मॉल रूम और you can say small compartment. तो ये छोटे-छोटे कंपार्टमेंट, छोटे-छोटे रूम जैसे दिखाई दे रहे हैं, तो उन्होंने इसका नाम दे दिया सेल। ठीक है, और सेल्स के अंदर ये सेंट्रल में ये जो छोटे-छोटे डॉट्स दिखाई दे रहे हैं ना, इसे हम बोलते हैं न्यूक्लियस, है ना। The central part of a cell is known as nucleus. Nucleus term का मीनिंग ही होता है बीच में, बीच का, है ना। तो एग्जैक्टली जो बीच में पार्ट होता है उसको क-, का नाम दिया गया न्यूक्लियस। ठीक है, जिसकी, अ, जिसका फंक्शन क्या है, स्ट्रक्चर कैसा होता है, वो अभी आगे इस चैप्टर में हम डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने सेल को डिस्कवर करा और ये नाम जो था सेल वो भी उन्होंने ही दिया सबसे पहले। ओके, अब जो अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स हैं, तो सेल तो सब में है, बट सेल का नंबर अलग-अलग हो सकता है। Cell number, for example number के बेसिस पे हम ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई कर सकते हैं सेल नंबर के बेसिस पे। अगर किसी ऑर्गेनिज्म में सिर्फ और सिर्फ एक ही सेल है, है ना, ऐसे होते हैं कुछ ऑर्गेनिजम्स जो सिर्फ एक ही सेल के बने हुए हैं और वो एक ही सेल सारे फंक्शंस परफॉर्म करता है उनकी बॉडी के, है ना। Such type of organisms are known as unicellular. You can see this word is made up of two words, uni and cellular. Uni का मतलब होता है वन और सेल्यूलर वर्ड आया है सेल से। So those organisms which are made up of only one cell, एक ही सेल के बने हुए हैं, उसे हम बोलते हैं unicellular organism. For example अमीबा, है ना। ये ऑर्गेनिज्म सिर्फ एक ही सेल का बना हुआ है और यही एक सेल उसके सारे लाइफ प्रोसेस, सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, है ना, सारे फंक्शन कर लेता है। ठीक है, अगर एक से ज़्यादा सेल है किसी ऑर्गेनिज्म में तो उसे हम बोलेंगे multi cellular organism. For example us, हम लोग, हमारी बॉडी में तो मिलियंस ऑफ सेल्स हैं, so we are multi cellular organisms. Again, you can see this word is made up of two words. Multi means many and cellular is the term for the cells. So an organism made up of many cells is known as a multicellular organism. For example, humans, है ना, और भी दूसरे एनिमल्स। यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म में अमीबा एग्जाम्पल हो गया, पैरामीशियम हो गया, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स भी हैं, ठीक है। तो नंबर के बेसिस पे हम सेल्स को, ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई कर सकते हैं यूनिसेल्यूलर एंड मल्टीसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स, है ना। यूनिसेल्यूलर में आप एक और एग्जांपल लिख सकते हो, paramecium. Yes, so this is uh, the cell number you can say, है ना। Now the shape of cells, cells का शेप उनके फंक्शन के अकॉर्डिंगली हो सकता है, है ना। सारे सेल्स का शेप एक जैसा हो ऐसा जरूरी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन बॉडी की हम बात करें तो हमारे ब्लड में आरबीसीज हैं, रेड ब्लड सेल्स, जो कि शेप में स्फेरिकल हैं, स्फेरिकल शेप में होते हैं, ठीक है। स्फेरिकल क्यों है? क्योंकि ये ब्लड के अंदर है, ब्लड का काम है फ्लो करना, है ना, और ये स्फेरिकल होंगे तो बहुत इजीली फ्लो करेंगे। आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन होता है which is a respiratory pigment, है ना, और हीमोग्लोबिन ही ब्लड को, ब्लड के साथ ऑक्सीजन को कैरी करता है, ठीक है। तो ये जितना स्फेरिकल होंगे शेप में उतना इजीली मूव कर सकते हैं, ठीक है। तो आरबीसी रेड ब्लड सेल्स का शेप स्फेरिकल होता है, ठीक है। फिर जो हमारे मसल सेल्स हैं, इनमें भी टाइप होती है अलग अलग, बट उनमें से एक है जो स्पिंडल शेप के होते हैं, ठीक है। This is a shape of a muscle cell which is spindle in shape. Spindle मतलब बेलन जैसा, ठीक है, ये बेलन जैसा शेप है ना। थिन एंड्स है ना, ये एंड्स थिन है and thick from the middle, okay, spindle shape के होते हैं। नर्व सेल्स, हमारे जो नर्व सेल्स हैं, nerve cells are the longest cells of our body. हमारे बॉडी के सबसे लंबे सेल हैं। क्यों? देखो, जैसे आरबीसी का मैंने लॉजिक बताया था कि ये स्फेरिकल क्यों है, सिमिलरली नर्व सेल्स लंबे क्यों हैं, सबसे लंबे सेल्स हैं हमारी बॉडी के, है ना। नर्व सेल्स का काम है, nerve cells are the part of nerves, और नर्व्स क्या करती हैं, मैसेजेस को ब्रेन तक कैरी करती हैं इलेक्ट्रिकल इंपल्स की फॉर्म में। अब ये जितने लेंथ में लंबे होंगे उतना जल्दी मैसेज ब्रेन तक पहुंचेगा, है ना, और जितना जल्दी ब्रेन तक मैसेज पहुंचेगा हमारी बॉडी उतना जल्दी रेस्पॉन्ड करेगी, है ना। फॉर एग्जाम्पल, मेरा ध्यान नहीं है और मेरे इस हाथ में फायर टच हो रहा कहीं से, ठीक है, अब मुझे बर्निंग सेंसेशन, पेन फील नहीं होगा तो मैं हाथ हटाऊंगा कैसे वहां से, है ना, तो मेरा वो ऑर्गन डैमेज हो सकता है, बॉडी पार्ट डैमेज हो सकता है। तो ये जो मैसेज है, स्टीमुलस जो मिला है मुझे मिला, एक्सटर्नल स्टीमुलस मैसेज जो मिला हीट वाला, उसको ब्रेन तक कौन पहुंचाएगा? नर्व सेल्स। तो ये जितने लंबे होंगे उतना जल्दी मैसेज जाएगा। Okay, so these cells are the longest, ठीक है, और इनका शेप भी दूसरे सेल्स के से अगर हम कंपेयर करें तो कुछ अलग होता है, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। इसके शेप को ज़्यादा डिटेल में आप हायर क्लासेस में पढ़ेंगे, है ना। ये डेंड्राइट्स होते हैं, this is nucleus, cytoplasm, axon and the nerve ending. So इन सारे पार्ट्स की अभी as of now standard eighth में आपको कोई ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। As of now just learn this, है ना। In this example these are the different types of cells, है ना, इन ह्यूमन बॉडी। तो इन सब का शेप अलग अलग है। शेप क्यों अलग अलग है? क्योंकि इनका फंक्शन अलग अलग है। तो उस फंक्शन को फुलफिल करने के लिए ये पर्टिकुलर शेप उनकी हेल्प करता है, ठीक है, दिस इज द रीजन। अब देखो, जैसे अमीबा की हमने बात करी, अमीबा अपना शेप जो है ना वो चेंज कर सकता है, वो जैसे ही फूड पार्टिकल को देखता है वो अपने फॉल्स फीट बाहर निकालता है, शेप चेंज करता है और फूड पार्टिकल को ग्रैब कर लेता है। तो उनका शेप जो है ना वो परमानेंट शेप नहीं है अमीबा का। सिमिलरली ह्यूमन बॉडी में वाइट ब्लड सेल्स जो है ना वो भी अपना शेप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अमीबा कैसे अपना शेप चेंज करता है? अमीबा क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि सिंगल सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, यूनिसेल्यूलर, है ना, तो एक ही सेल है। देखो ये सेल बन गया, इसके बीच में ये न्यूक्लियस हो गया, दिस इज अमीबा। अब जैसे ही अमीबा फूड पार्टिकल को देखता है, मान लो यहाँ पे उसका फूड पार्टिकल है, this is the food particle, तो ये अपना शेप चेंज करता है और दो ऐसे पैर जैसे निकालता है। एक्चुअली पैर तो है ही नहीं उसमें, सेल ही एक है, बट उसे फॉल्स फीट बोलते हैं, जिसका बायोलॉजिकल नेम है सूडोपोडिया। उसे निकालता है और इसको ग्रैब कर लेता है, ठीक है। तो देखो फूड पार्टिकल देखने के बाद वो अपना शेप कुछ ऐसा बनाएगा, है ना, दो ऐसे सूडोपोडिया निकालेगा और ये फूड पार्टिकल यहाँ पे आ गया देखो। और थर्ड स्टेप में वो ये सूडोपोडिया की हेल्प से, ये सूडोपोडिया है, सूडोपोडिया, सूडोपोडिया दो वर्ड से मिलके बना है, सूडो एंड पोडिया। सूडो का मतलब होता है फॉल्स और पोडिया का मीनिंग होता है फीट, है ना, झूठे पैर, क्योंकि ये पैर है नहीं ना परमानेंट, ऐसा शेप बनाया उसने फूड पार्टिकल को ग्रैब करने के लिए। तो ये फूड पार्टिकल है, इसको अपने अंदर ले लेगा वो, ये न्यूक्लियस हो गया और यहाँ ये फूड पार्टिकल आ गया। और ये फूड पार्टिकल किसके अंदर चला जाता है, फूड वैक्यूल के अंदर, है ना, इस पार्ट को बोलते हैं फूड वैक्यूल। और इसके अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं जिसकी हेल्प से वो फूड को डाइजेस्ट कर लेता है। तो यहाँ पे क्या समझ में आया कि कुछ सेल्स का शेप जो है वो परमानेंट नहीं होता, वो उसको चेंज कर सकते हैं कुछ ऑर्गेनिजम्स, है ना। जैसे अमीबा यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, वो अपना शेप चेंज कर सकता है, ठीक है। ह्यूमन बॉडी की अगर हम बात करें तो हमारी बॉडी में वाइट ब्लड सेल्स जो हैं डब्ल्यू बी सीज, ये भी अपना शेप चेंज कर सकते हैं। ओके, सो सेल्स के अलग-अलग तरह के शेप हो सकते हैं। Now the size of the cell, cell का साइज क्या है भाई? सेल का साइज वेरी कर सकता है, सेल का साइज फिक्स नहीं है, ठीक है। जैसा मैंने लेक्चर के स्टार्टिंग में बताया आपको, कुछ सेल्स हम नेकेड आई से देख सकते हैं, इतने बड़े भी होते हैं, है ना, and most of them are माइक्रोस्कोपिक। ज्यादातर जो है वो माइक्रोस्कोपिक है, उनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ती है। सेल साइज, ठीक है, जैसे हम हैन के एग की बात करें, ठीक है, तो हैन का एग, मुर्गी का अंडा हमें नेकेड आई से दिखाई देता है, भाई इतना बड़ा होता है, वो एक सिंगल सेल ही है। It is a single cell only जिसको हम नेकेड आई से देख सकते हैं, ठीक है। तो जितने भी एग्स है ना वो सिंगल सेल है। सबसे बड़ा एग है इस अर्थ पे ऑस्ट्रिच का। ऑस्ट्रिच एग काफी बड़ा होता है और इसका साइज ऑस्ट्रिच एग का 170 मिलीमीटर क्रॉस 130 मिलीमीटर इतना बड़ा भी हो सकता है, ऑलमोस्ट इतना बड़ा एग होता है, ठीक है। और उसके ऊपर बहुत हार्ड कवरिंग होती है, ठीक है। तो ऑस्ट्रिच एग को ब्रेक करने के लिए काफ़ी ताकत लगानी पड़ती है, ठीक है। सो ऑस्ट्रिच एग, क्योंकि वो एग है वो भी एक सिंगल सेल है, तो वो सबसे बड़ा, अ, अ, यू कैन से सेल हो गया जो हम नेकेड आई से देख सकते हैं, ठीक है। Most of the cells are microscopic, है ना। ज्यादातर सेल्स को देखने के लिए माइक्रोस्कोप चाहिए क्योंकि सब इतने बड़े नहीं होते एग की तरह, ठीक है। अभी इसको समझने से पहले आपको मैं एक यूनिट बता दूं। 1 मीटर में ten raise to the power six micrometers होते हैं। ये जो सिंबल है ना, है ना, ये यू जैसा एक टांग लंबी है उसकी, इसे बोलते हैं माइक्रो, माइक्रोमीटर। तो 1 मीटर में ten raise to the power six, ten raise to the power six का मतलब क्या हो गया, 10 लाख, 10 लाख। एक मीटर, एक मीटर ऑलमोस्ट इतना लंबा होता है, है ना। उसके 10 लाख पीसेस करो, can you imagine 10 lakh pieces. फिर वो जो एक पार्ट मिलेगा ना, उसे हम बोलते हैं 1 माइक्रोमीटर। This is micrometer, okay. और जो सबसे छोटे में छोटे सेल्स है ना, वो 0.1 माइक्रोमीटर से लेके 0.5 माइक्रोमीटर तक हो सकते हैं, यानी उस एक माइक्रोमीटर से भी छोटे, only 0.1 micrometer. Can you imagine कितने ज़्यादा वो छोटे हैं, ठीक है। तो नेकेड आई से देखने की तो सवाल ही नहीं उठता उनको, माइक्रोस्कोप की हेल्प से हमें उसको देखना पड़ता है। So you can see the comparison, इतने छोटे भी होते हैं और इतने बड़े भी हो सकते हैं जिनको हम नेकेड आई से भी देख सकते हैं। ओके, So Cell-Structure And Function वो हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही, the basic part. Okay, so या आज मैं इतना ही रखते हैं। सो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक नहीं किया हो तो, और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।